जय जोहार, जय chhattisgarh संगवारी हो। मैं bholi स्वागत करत हूँ आप सबके आपके अपन YouTube channel cook with bholi में। संगवारी हो, आज मैं आप मन बर matka kulfi बनाए के एकदम आसान से रेसिपी लेके आए हूँ। तो देख सकत हो आप मन हा, ये हमार कुल-, कुल्फी कतका अच्छा बने है, एकदम क्रीमी, बर्फ के कोई भी क्रिस्टल नहीं जमे है में और खाए में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। आप मन ला भी यह बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो चलो देख लेते हैं एला कैसे बनाना है। सबसे पहले एक मिक्सी के जार में मैं एक कप भर के शक्कर डाल दे हूँ, आधा कप से कम काजू है और उतकीच मात्रा में एक मैं यहाँ बादाम ले हूँ, छः सात इलायची है छोटे वाला, एकर से फ्लेवर बहुत ही अच्छा है। आधा कप एकरा मैं यहाँ कस्टर्ड पाउडर ले हूँ, वेनिला कस्टर्ड हरे, अपन कोई भी फ्लेवर ले सकत हो। अभी जो नाश्ता करथन ते वाला चम्मच से लगभग पाँच चम्मच है यहाँ। तो सब चीज़ ला पीस के हमला एकदम अच्छा से पाउडर बना के लेना है। तो देख सकते हो बहुत अच्छा से पिसा गए है। और अगर ये वाला मिक्स बच जाही ना आप मन के पास, तो आप मन हाँ कोई भी एयर टाइट डब्बा में भर के रख दो और कभी भी आप मन हाँ बना सकत हो तुरंत आइसक्रीम ला, है ना। अब एक कढ़ाई में एकदम फुल क्रीम दूध डाले हो मैं हाँ। अगर आप मन करा गाढ़ा दूध आत होई घर में तो आप मन घर वाला दूध भी यूज़ कर सकत हो। तो आधा लीटर दूध ले हो मैं करा, एमे अच्छा से उबाल आन देना है हमन ला। तो दूध हल्का से ठंडा है अभी, तीन से चार चम्मच में एक अलग से निकाल लेती हूँ कटोरी में कस्टर्ड ला घोले बर। तो लो फ्लेम कर दो आप मन हाँ, और चलात रहो बीच बीच में और एला उबाल आन दो अच्छा से। तो देखो लगभग दस मिनट के लिए उबाल दे मैं एला लो फ्लेम में अच्छा से। और एक साइड में जो मलाई आई तेला हमन ला खुरच के में डाल देना है। अभी जो दूध बचा के रखे ना हमन हा, उनमें चार से पाँच चम्मच हमन ला कस्टर्ड के पाउडर डालना है, जो बना के रखे ना हमन हा मिक्स वही वाला ला। तो अगर आप मन हा एक लीटर दूध ले हो तो एक मात्रा ला बढ़ा के डाल दो। अच्छा से एला घोल लेना है और गर्म दूध में नहीं घोलना है हमन ला एला, ठंडा दूध में घोलू ना तो एमे गांठ नहीं पड़े। अच्छा से एला चलाते हुए मिक्स कर लेना है। अब आप मन टेस्ट करके एकरा देख सकत हो, अगर शक्कर कम ज़्यादा लगे, आप मन ज़्यादा मीठा पसंद करत हो तो एकरा शक्कर और डाल लो ऊपर से आप मन हा। अब एला कंटिन्यू चलाते रहना है और अच्छा से उबालने देना है हमन ला। तो देखो उबाल आना शुरू हो चुके हैं एमे। तो लगभग तीन चार मिनट बाद एला पका लेना है अच्छा से कस्टर्ड के पाउडर ला। और अब गैस ला हमन ह बंद कर देबो, अच्छा गाढ़ा हो चुके हैं, काबर कि ठंडा होए के बाद में हवा बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाथे। गैस बंद करे के बाद भी थोड़ा थोड़ा देर में आप मन एला ऐसे चलात रहो, नहीं तो एकर ऊपर एकदम मलाई के लेयर जम जाही, है ना। तो देखो लगभग आधा पौन घंटा के बाद में एकदम अच्छा से ठंडा हो चुके हैं। हाँ, और कितना गाढ़ा हो चुके है देख सकत हो आप मन हा। तय वाला स्टेज में आप मन हा बारीक कटे हुए कतरन काजू बादाम और पिस्ता के डाल सकत हो। और मोर करा ये वाला कुल्फी मोल्ड है तेकर ये जो स्टिक रथे तेला मैं निकाल देत हूँ, काबर कि एकर लंबाई ना थोड़ा छोटे रहथे साइज में और एकदम अंदर तक नहीं जाए है ना, तो हमार कुल्फी बीच से टूट जाथे। तेकर सेती मैं लकड़ी वाला स्टिक ला डालत हूँ एमे। आप मन कर अगर कुल्फी के मोल्ड नहीं है तो आप मन कोई भी कटोरी या गिलास में एला सेट कर सकत हो। अब एला जितना भी खांचा है तो एमे थोड़ा थोड़ा डाल देना है हमन ला। अब एल्यूमिनियम के फाइल या क्लीन रैप जो भी है आप मन करा, आप मन एला अच्छा से कवर कर दो। हमें मैं सिंपल इसने पॉलीथीन लेके कवर कर देत हूँ एला। ऊपर से एक रबर बैंड लगा देबो ताकि हमार जो पॉलीथीन है ते निकले मत। कोई भी पॉलीथीन यूज़ कर सकत हो आप मन हा धो के। अबे मैं हल्का हल्का कट लगा देबो चाकू के सहायता से, ताकि जो स्टिक है ते आसानी से चले जाए अंदर। ऐसे तरीके से लगा देना है मैं स्टिक ला। तो अब एला हमन ला रात भर रख देना है फ्रीजर में। अब ये देखो सुबह बहुत अच्छा से जम के तैयार हो चुके हैं यहाँ। बस थोड़ा सा एला इसे हल्का से पानी में रखना है हमारा दो तीन सेकंड के लिए। अब ये देखो बहुत ही आसानी से यह निकल जाते और कितना अच्छा बने हैं आप मन देख सकत हो। और स्वाद भी बहुत अच्छा है और बहुत ही टेस्टी बने हैं। जैसे मार्केट से हमन ह ला के खाता ना matka kulfi, बस वैसने ही टेस्ट है एकर, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। और अगर आप मन ला आज के रेसिपी ह पसंद आए होही तो वीडियो ला लाइक करो, चैनल ला सब्सक्राइब करे बर झन भुलाहू अगर नवा हो तो। मिलथन अगले वीडियो में, तब तक बर जय जोहार, जय chhattisgarh.